प्रेंट्स अगर आप भी अपने लाइफ में एक सक्सेस्पुल एंजिनियर बनना चाहते हैं अगर आपका भी एक बहुत ही बड़ा सपना है कि आप आगे जाके दस वी के बाद बारवी साइंस से पढ़ो और बारवी के बाद आप एक एंजिनियर बनो और अपने नाम के हैं इंजिनियर की दोस्तों यह जो वर्ड है एंजिनियर यह बहुत ही ज्यादा यूज लगता है सुनने में खास कर जब हम छोटे स्टैंडर में होते हैं मुझे आज भी वो दिन याद है कि जब हम छोटे थे लाइक सेवेंत या एट स्टैंडर में थे और हम से कोई है तब तक डॉकटर्श के ज़रूरत होगी और तब तक से जेराइक होगी यानि कि यह एक ऐसा जौब होगा यह एक ऐसा फिल्ड होगा जिसमें आपको जौब की कमी बिलकुल नहीं होगी हाँ बीच में कुछ लोग ने एक हवा फैलाई थी कि एंजिनेर्स को जौब नहीं मिलता अरे इंजिनेर्स तो घर पे बैठते हैं अरे यार यार ये बच्चा तो इंजिनेरिंग करके बैटा हुआ है घर के पैसे खाता है पलता बढ़ता है तो इस प्रकार से लोगे बाते कर करने पर मजबूर किया जाता है हो सकता है उनका पैरेंटल दबाओ हो या फिर सामाजिक दबाओ हो तो वो कर लेते हैं लेकिन उनको बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं होता है वो इंजिनेरिंग के फील्ड में ठीक है तो इसके लिए वो चुप चुप घर पे बैठते हैं और गोल बना लेता है तो वो बहुत ज़्यादा तरक्की कर सकता है और अपने लाइफ में बहुत अच्छे पोजिशन में जा सकता है और बहुत ज़्यादा पैसे भी कमा सकता है और आज इसलिए ये वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं एक सक्सेस्पुल इंजिनियर को क कैसे बनना है क्या आप करो एसा आप लोग अभी छोटे स्टाइंडर के स्टुडेंटों क्योंकि मेरे टार्गेट स्टुडेंट वही है जो हमारे चानल पे है जया टुटोरियल से इस जया टॉक्स पे आते हैं हमारे कुछ मोटिवेशनल और कुछ करियर गाइडेंस के वी खास कर मैटमें यह दो सब्जेक में ज्यादा इंट्रेस्ट होता है उसको इंट्रेस्ट ज़्यादा दिखता है तो वह डेफिरिटली परसिव करता है अंजरेंग निग्री एक एक बहुत ही बड़ा डिगरी है बहुत ही ज्यादा डायवरसिफिकेशन है इसके अंदर भी एक इंजिनेर हूँ, आया मैं आटो मोबील इंजिनेर, ठीक है, मैं गाड़ी ओ, जो गाड़ी कैसे चलती है, गाड़ी के पीछे मेकानिजम क्या होता है, टू वीलर, फोर विलर्स, ट्रक्स वगरे, जितने भी आटो मोबील्स होती है, वहिकल जिसको बोलते हैं, उसका मै ने दे दिया है, टीचिंग में, जो हम जया टुटोरियल्स के ओपर रेगुलर मेहनत करके वीडियोज डालते हैं, लेकिन आज बात उसकी नहीं करेंगे, आज हम इंजिनेरिंग की बात कर रहे हैं, तो एंजिनेर कब सक्सेस्फुल बनेगा, सोचो यार, सोचो, कब इंसान सक्सेस्फुल इंजिनेर बन सकता है, अगर कोई इंसान के पास एक पर्टिकुलर टैलेंट है, समझ लो, कि कोई इंसान इंजिनेरिंग कप करने जाता है, जब उसको उस चीज़ से किक मिलती है, जैसे हम लोग एक मूवी में एक डायलोग था, ति मुझे इस चीज़ से किक इंजिनेरिंग का इं तक निहीं मालूम होता है, जैसे कि अगर मैं आटो मोबालेंग किया हुआ है, उटो मोबालेंग के बारे में, गाड़ी कैसे चलती है, तो स्टोग, क्या होता है, ù एक इसान काबिल, मैं एक काबिल इंजिनेर हूँ, लेकिन कुछ ऐसे हींजिनेर रह लीएगि उनको कुछ मालूम नहीं है, ठीक है, यह हो गए, नाम वाले इंजिनियर, आप काम वाले इंजिनिर क्या होता है, उनको कुछ भी पढ़ाई नहीं किये उन्हों avanz वह उसको रिपयर कर सकते हैं, तो वह भी एक इंजीनियर है, क्यों उनके पास प्रैक्टिकल नॉलेजग है, बस उनके पास क्या नहीं है, що degree नहीं है, इसलिए वो मात खा जाते हैं, उनको हम दिगरी नहीं, उनको हम एंजिनर नहीं बोलते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं, कि ये तो मिस्तरी है, हमारे हिंदी वर्ड में तो ये ही बोला जाता है हमारे हिंडिया में, अरे ये तो मिस्तरी है, अरे ये तो टेक्नीशियन आदमी है, ये मिस्तरी आदमी है, ठीक है ना, तो हम लोग ऐसा बोलते हैं क्योंकि उसके बाच डिगरी नहीं है तो अगर आपको एक successful इंजिनर बनना है तो सबसे पहली बात आपके अंदर वो skill होना चाहिए अगर आप एक degree कर रहे हो engineering degree कर रहे हो लेकिन अगर आपके पास वो skill नहीं सीख रहे हो आप तो कही नहीं है आपका वो जो एंजिनर निका डिगरी है वो रखा रखा सड़ जाएगा कर में तो आपको अगर काबिल और successful इंजिनर बनना है तो सबसे पहले आप अपने आप से पुछो कि आपको किस field में इंट्रेस्ट है क्या अपको इलेक्ट्रिकल इंजिनर बनना है क्या आपको बिजली जो चीजे हैं electricity कैसे काम कर सकता है electricity कैसे और करता है कैसे पैदा किया जाता है इलेक्रिसीटी को कैसे यार कोई भी चीज खोलने लग जाते हो जैसे एक मुवी था उसमें वो कुछ भी जब देखो टेश्टर लेके घुमता था अमिर खान और वो मैं बात कर रहा हूं थ्री इंजिनेर बन सकते हो या फिर जानकरी और पढ़ने में मजा आता है तो आप व्रीज़ से पहले कि किसमें जैदा पैसा मिलेग भाई या उसमें जाओंगा कर सकते हो ऐसी बात नहीं है अप उसमें भी परस्रीउ कर सकते हो mechanical का एक टाइम पर बहुत ज़्यादा डिमांड था, सब लोग mechanical engineering करने के चले गए, एक टाइम पर बहुत इलेक्टरिकल का डिमांड आया, electrical में करने चले गए, लेकिन बाकी को भी importance दो, मतलग इससे एक चीज़ क्या पता चला कि अगर आपको एक successful engineer बनना है, तो पैसे के national companies में काम कर रहे हैं, और बहुत अच्छा कमा रहे हैं, मतलब लाखों में कमा रहे हैं, मैं क्या बोलो आपको, ठीके, तो बहुत अच्छा लगता है सुनने में, मतलब एक successful engineer बन सकता है, अगर उसके पास practical knowledge हो, skills हो, और साथी में एक अच्छा college का degree हो, तो definitely वो अपने life में आगे बढ़ सकता है, एक छोटा सा example दूँगा, आपने इनका नाम तो शायद सुना होगा, ठीके न, मैं यहापे में लिखने की कोशिस करूँगा, ठीके, एक व्यक्ति है जिनका नाम है दोस्तों, सुन्दर पीछाई, ठीके न, ये इनसान के बारे में मैं क्या बता हूँ मतलब मुझे इतने ज्यादा पसंद है, ये इनसान, गूगल पे सर्च कर ले न, अगर आप शायद नहीं जानते हो इनको, तो खाली गूगल पे सर्च करना, क्योंकि जो गूगल पे आप सर्च कर रहे हो न, वो गूगल के जो CEO है, वो भी यही है, ठीके, और जो गूगल ज ये भी जो व्यक्ति है न, ये भी क्या है, ये एक इंजीनियर है, समझ में आ रहा है, ये भी एक इंजीनियर है, तो मैं आपको बता दू कि इन्हों ने अपना इंजीनरिंग हमारे इंडिया के IIT खड़कपूर, ठीक है न, और सबसे पहली बात दोस्तों देखो, इंजीनर अगरा बनना है काविल, तो कोशिश करना IIT जैसे, NIT जैसे कॉलेज में एंडिमिशन मिल जाए, उसके लिए JW क्लियर करना पड़ेगा, JE, MAIN, JE, ADVANCE तक जाना पड़ेगा, तो definitely आप IIT लेवल पर जा सकते है, क्योंकि कोई बच्चा अगर IIT तक पहुच जाएगा, तो अली की कमी, classes नहीं लगा पाया, tuition नहीं लगा पाया, बहुत अच्छे से पढ़ाई नहीं कर पाया, बहुत सारी चीज़ की कमी हो गई, लेकिन कोई बात नहीं, देर आए, लेकिन इसमें आए, field में आए, teaching में आए, आप लोके लिए सब चीज़ दे रहे, आप लोका सपना फिल्ड है, तो totally जमीन आसमान का फरक है, मतलब ये फरक नहीं परता कि आपने किस field में engineering किये, अगर आपको एक successful engineer बनना है, या फिर आगे जो चीज़े करनी है, तो आपको skills एडाप करने पड़ेंगे, और इन्होंने भी वही किया, skills को एडाप किया, अगर आपके पास skills है multiple skills है, कोई एक field में बहुत तारे knowledge है, तो आप उसमें काम करते जाओ, महनत करते जाओ, एक नएक दिन आप successful जरूर से बने होगे, और engineering students का, engineers का भी यही है, कि आपको एक skill पकड़ना पड़ेगा, और उसके उपर महनत करना पड़ेगा, जादा समय नहीं लगता, दो से तीन engineer, civil, mechanical, जो भी engineer बनने के बाद, काम क्या मिलता है, वो पहचान हो, और वो काम के अंदर क्या-क्या skills की requirement होती है, वो पहचान हो, अगर यह सब चीज पहचान जाओगे, तो definitely दो से तीन साल लगेंगे, आप एक successful engineer बन जाओगे, और अच्छे-चे position में बैठोगे, अच्छे- महान व्यक्ति, उनके बारो में मिक्यात कितना तारीफ कर, उतना काम है, वो अच्छा लगता है कि यह हमारे इंडियन है, बहुत अच्छा लगता है सुननने में, लेकिन आपमें से भी कही सारे ऐसे लोग होगे, चिट के अंर टालेंट होगा, जिन के अंदर वो motivation, आग, व प्रोशन करेंगे, क्लियर है, तो उमीद करता हूँ कि यह सब चीजे आपको समझ में आ गया होगा, तो चलो फिर आज के लिए यह वीडियो इतना ही, उमीद करता हूँ, यह वीडियो आपके लिए helpful रहा होगा, वीडियो कैसा लगा है, प्लीज कॉमेंट करना, वीडियो कराएंगे, तो आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, ठीक है फ्रेंड्स, तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तके लिए, थाइंक यू एंड गुडबाई